क्या भाजपा नीत सरकार के कार्यकाल में ये एक बड़ी खबर नहीं है कि गोवंश संरक्षण के लिए बड़े बड़े दावे करने वाले सरकारी महकमे और एन जी ओ एक चार माह की बछिया को संरक्षण देने में कोई दिलचस्पी नहीं ले रहे हैं। kanpur के ratanlalnagar इलाके में कुत्तों के हमले से घायल एक चार माह की बछिया की जान बचाकर उसकी मां से मिलाने के लिए चार छात्र नगर निगम और तमाम एन जी ओ की चौखटों पर गुहार लगा रहे हैं, लेकिन जख्मी व लावारिस गोवंश के प्रति कहीं से रहम की उम्मीद नहीं जगी है। पंद्रह मार्च दिन मंगलवार की रात लगभग ग्यारह बजे कुत्तों के हमलावर वाले अंदाज में भौंकने का शोर सुनकर ratanlalnagar की एस बी आई कॉलोनी में रहने वाले युवक रचित अग्रवाल ने घर से बाहर आकर देखा तो कुत्तों का झुंड एक छोटी सी बछिया को घेर कर उस पर हमला बोले हुए था। कुत्तों ने उसकी टांग का काफ़ी मांस भी नोच लिया था। कुछ देर हो जाती तो कुत्ते उसे जिंदा नोचकर खा जाते। रचित ने डंडा लेकर कुत्तों को भगाया और पास जाकर देखा तो बछिया मरणासन अवस्था में पहुंच चुकी थी। आधी रात के वक्त कहीं और से मदद ना मिलती देखकर उसने अपने दोस्तों शिवम अरोड़ा, साहिल कपूर व अन्य को फ़ोन करके बुलाया और बछिया का इलाज शुरू किया। रचित अग्रवाल kanpur चिड़ियाघर के अस्पताल में वॉलंटियर हैं, तो वहां से मिला प्रशिक्षण घायल गोवंश की जान बचाने के काम आया। सभी दोस्तों ने मिलकर चंदे से रकम जुटाई और इलाज के लिए दवा और इंजेक्शनों का जुगाड़ किया। सिप्लाडीन व न्यूस्प्रिन पाउडर से मरहम पट्टी के बाद बछिया को एंटी रेबीज और एंटीबायोटिक इंजेक्शन देकर कुत्तों के काटने से हुआ संक्रमण खत्म किया गया। अब बारी थी बछिया को उसकी मां से मिलाने की। पूरी रात खोजबीन के बाद भी पता नहीं चल सका कि किसकी गाय की ये बछिया है। पशु प्रेमी मित्र मंडली ने kanpur नगर के नगर निगम कंट्रोल रूम को फोन करके बछिया को गौशाला के संरक्षण में लेने की गुहार लगाई। इसके बाद इस्कॉन मंदिर द्वारा संचालित गौशाला प्रबंधन से भी संपर्क किया गया, लेकिन अभी तक उन्हें सभी जगहों से निराशा ही हाथ लगी है। फिलहाल सभी चारों दोस्त अभी तक बछिया को अपनी देखभाल में रखे हुए हैं, लेकिन उनके लिए हमेशा के लिए ऐसा करना मुमकिन नहीं है और गली कुत्तों को उस क्षण का इंतजार है जब बछिया बाहर छोड़ी जाए और वो उसे अपना निवाला बना सके। गोवंश संरक्षण के लिए बड़े बड़े दावे करने वाले सरकारी महकमे और एन जी ओ एक चार माह की जख्मी बछिया को संरक्षण देने में कोई दिलचस्पी नहीं ले रहे हैं। क्या भाजपा नीत सरकार के कार्यकाल में ये एक बड़ी खबर नहीं है? Bureau report, news hub Bharat.